Hello friends, a very good afternoon to all of you. So हमने फरवरी 2023 की क्रोनोलॉजी में फर्स्ट वीडियो देख लिया था, जहां हमने मासिक घटनाओं का सार संग्रह पढ़ा था। आज का जो हमारा वीडियो है इसमें हम अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य को यानी कि इंटरनेशनल न्यूज़ को पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट आर्टिकल देखिए, जो गणतंत्र दिवस है यानी रिपब्लिक डे है, उस पर जो हमारे चीफ गेस्ट थे वो थे मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल फतेह अल सीसी। तो इनकी ये भारत की दूसरी यात्रा थी, ये ध्यान रखिएगा, भारत में दूसरी बार इन्होंने यात्रा की है और ये हमारे इस बार के चीफ गेस्ट थे। सेकंड पॉइंट ये है। और इसमें कोई विशेष बात इसमें जानने वाली है नहीं कि भाई इन्होंने सहयोग किस बात पे किया। वही चीज़ होती है, आतंकवाद है, साइबर क्राइम है, इन सबको लेकर के सहयोग करना है। एक जो चीज़ यहाँ पर हाईलाइट की गई है उसको मैं बता देती हूँ कि भारत की जो प्रसार भारती है और मिस्र का जो राष्ट्रीय मीडिया है, उन दोनों के बीच में समाचारों से संबंधित यानी कि हमारे यहाँ की जो नेशनल न्यूज़ होगी और वहाँ मिस्र की जो नेशनल न्यूज़ होगी, उन दोनों का आदान प्रदान करने के लिए एग्रीमेंट साइन हुआ है। तो ये थोड़ी सी काम की बात है। और मिस्र की राजधानी आप जानते हैं कायरो है और मिस्र एक अफ्रीकी देश है, ये इसके बारे में कुछ फैक्चुअल बातें हैं। अब चलेंगे नेक्स्ट आर्टिकल पे। नेक्स्ट आर्टिकल देखिए एक रिपोर्ट के ऊपर है। रिपोर्ट का नाम है ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट, वैश्विक जोखिम रिपोर्ट 2023। तो सबसे पहले आप ये देखिए कि ये रिपोर्ट जारी कौन करता है। तो ये रिपोर्ट जारी कर, जारी करता है विश्व आर्थिक मंच यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। इसकी अभी हाल ही में मीटिंग है दावोस स्विट्जरलैंड के अंदर और इस बार का इसका थीम था cooperation in a fragmented world. तो यहाँ देखिए दावोस स्विट्जरलैंड में इसकी मीटिंग है और cooperation in a fragmented world इसका थीम है। इसमें यही अंडरलाइन करना है आपको, जो भी फिजिकल मैगजीन से पढ़ते हैं उन लोगों के लिए है कि आप यही चीज़ अंडरलाइन कीजिए। आपको पता होना चाहिए कि अठारहवां संस्करण है और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है इस रिपोर्ट को जारी करता है। एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकता है कि ये रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की जा सकती है, जारी की जाती है। अब देखिए कि ये जो ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट है यानी कि जोखिम है, तो किस प्रकार के जोखिम की ये बात करता है। तो देखिए इसने कहा है, इस रिपोर्ट में लिखा गया है कि आने वाले दो वर्षों में हमें अधिक गंभीर जो जलवायु परिवर्तन है उसका उसके तरफ से एक रिस्क हमको देखने को मिलेगा। और जलवायु परिवर्तन अनुकूलन की जो विफलता है वो भी हमारे लिए एक जोखिम की तरह रिस्क है एक मानव जाति के लिए। और जब देखिए, जब भी क्लाइमेट चेंज की बात होती है तो आप जानते हैं कि प्राकृतिक आपदाएं, चरम मौसमी घटनाएं, ये सब आपको देखने को मिलेगा। एक्सट्रीम जो क्लाइमेटिक कंडीशंस होती है वो आपको देखने को मिलेगी। उसके अलावा जो बायोडाइवर्सिटी है, जैव विविधता है, उसको सबसे ज़्यादा नुकसान होगा क्योंकि पारिस्थितिकी तंत्र पर जो है क्लाइमेट चेंज का विपरीत प्रभाव पड़ता है, इकोसिस्टम पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। फिर देखिए इन्होंने और कौन-कौन से संकट बताए और कौन-कौन से रिस्क बताए हैं। तो देखिए खाद्य संकट है, भोजन संकट है, मुद्रास्फीति है और जो रूस यूक्रेन का युद्ध है, कोविड नाइन्टीन जो महामारी है, उसके कारण जो है वैश्विक मुद्दों में जो है ये देखने को मिलेगा। क्या-क्या, एक तो भोजन की कमी, एक मुद्रास्फीति, ये सब चीज़ें रिस्क के रूप में देखने को मिलेगी। उसके अलावा जो है और कौन सा गंभीर वैश्विक रिस्क है जो आपको देखने को मिलेगा, जोखिम है जो मिलेगा, वो है कि कॉस्ट ऑफ लिविंग, जीवन जीने का जो आपका खर्च है वो बढ़ जाएगा। तो वो तो ऑब्वियस सी बात है, जब क्लाइमेट चेंज होगा तो सभी चीज़ें मतलब <laughs> आज आप कमाना शुरू करेंगे, बचाना शुरू करेंगे तो तब तक महंगाई बढ़ती ही बढ़ती ही बढ़ती ही जाएगी। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। तो नेक्स्ट आर्टिकल है भारत ने अपने एक पड़ोसी देश है मालदीव, उसको फोर करोड़ रुपीस का जो आपका ऋण है, लोन जो है उसको अलॉट किया है। तो ये जो लोन है ये किस लिए दिया गया है? वहाँ पर स्पोर्ट्स का जो बुनियादी ढांचा है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है स्पोर्ट्स का, वो डेवलप करने के लिए ये ऋण दिया गया है। तो अब इस ऋण में देखिए, अब एक चीज़ और है कि ये जो स्पोर्ट्स के लिए जो हमारे यहाँ पर स्कीम्स चलती हैं, एक तो फिट इंडिया, एक हमारा खेलो इंडिया, तो इनको भी जो है वहाँ की पड़ोसी पहले की जो नीति है उसमें इंक्लूड करके इंक्लूड किया गया है ताकि वहाँ पर भी जो है स्पोर्ट्स से रिलेटेड डेवलपमेंट किया जा सके। फिर देखिए यहाँ पर कई सारी योजनाएँ हैं जो हमारे यहाँ के जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, उन्होंने लॉन्च करी हैं। तो ये सब इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित योजनाएँ हैं। हम भारत जो है काफ़ी फंडिंग करता है, आपको पता है। मालदीव्स हैं, हमारे पड़ोसी देश श्रीलंका है, बांग्लादेश है, इनको काफ़ी सारी फंडिंग ऋण जो है वो भारत की तरफ से दिया जाता है। अब देखिए यहाँ पर एक जगह का नाम है शावियानी फोखेदू नाम का एक सामुदायिक केंद्र है और उसके अलावा पैंतालीस अन्य परियोजनाएँ हैं जो भी मालदीव्स के अंदर लॉन्च की गई हैं। नेक्स्ट आर्टिकल पे चल, वैसे देखिए इसके ऊपर कोई क्वेश्चन बेसिकली वैसे तो नहीं बनेगा, सिर्फ ये पूछ सकते हैं कि हाल ही में जो है एक लोन अलॉट किया है वो किस देश को भारत ने चार करोड़ रुपए की ऋण सुविधा उपलब्ध करवाई है। तो आप ये इस प्रकार का अगर जनरल क्वेश्चन पूछें तो आप बता सकते हैं कि मालदीव्स को ये किया है। फिर देखिए जी ट्वेंटी की जो अध्यक्षता है उसमें ग्यारह सहभागी समूह के साथ और होगा विचार विमर्श भारत का, उसको लेकर के क्या न्यूज़ है देख लेते हैं। अब देखिए ये जो ग्रुप्स हैं जिसके लिए भारत जो है जिसकी अध्यक्षता, आप जानते हैं कि जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत कर रहा है, इसके अंदर जो और मीटिंग्स हो रही है वो कहाँ कहाँ पर होगी? तो देखिए पूरे देश के अंदर जो है साठ से अधिक जो हमारे शहर हैं वहाँ पर दो सौ से ज़्यादा यहाँ पर मीटिंग्स होंगी और जो अलग-अलग क्षेत्र हैं उनसे संबंधित ग्यारह सहभागी समूहों के साथ व्यापक विचार विमर्श जो है वो किया जाएगा। जैसे कि बिजनेस ट्वेंटी, सिविल ट्वेंटी, श्रम ट्वेंटी, संसद ट्वेंटी, विज्ञान twenty, S A I twenty, startup twenty, women twenty, youth twenty, इस प्रकार के जो ग्रुप्स हैं उनके साथ में विचार विमर्श किया जाएगा और ताकि जो एक हमें लीडरशिप मिली है, जी ट्वेंटी की जो लीडरशिप मिली है डेवलपिंग कंट्रीज़ की तरफ से, तो उसको भारत अपने जो है एक लीड कर सके, हर हर परिप्रेक्ष्य को जो है वो विश्व के सामने रख सके, जो भी कंसर्न्स है और जहाँ पर कार्य करने की आवश्यकता है उसको जो है एक वैश्विक पटल पर भारत रख सके। तो इसीलिए ये इसकी मीटिंग्स हैं। और अब देखिए स्टार्टअप ट्वेंटी जो है वो सहभागी समूह को भारत की अध्यक्षता में प्रस्तावित किया गया है। यह विकास संबंधी चुनौतियों और अन्य बाधाओं को दूर करने के लिए जी ट्वेंटी देशों के नेताओं के लिए की गई के लिए कार्रवाई की अनुशंसा करेगा। तो ये स्टार्टअप ट्वेंटी का मकसद रहेगा। तो हालाँकि आप इतना ध्यान रखिएगा कि कहाँ कहाँ पर अभी जो है इसकी मीटिंग्स होती है और क्या क्या एजेंडा जो है वहाँ से निकल करके आता है, क्या क्या व्यू पॉइंट्स आते हैं, बस उनको आप ट्रैक करते रहिए। अब देखिए नेक्स्ट आर्टिकल है वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ शिखर सम्मेलन।
Voice of global south summit जिसको आप इंग्लिश में कहेंगे। ये हमने अभी फ़र्स्ट वाले लेक्चर में पढ़ा ही था। अब देखते हैं इसमें क्या क्या चीज़ें हैं जो हमको पढ़ लेनी चाहिए। पहली चीज़ तो ये, इसका विषय हमको पता होना चाहिए। और ये मैंने आपको फ़ोटो में भी बताया था कि एक वर्चुअल ये समिट था। और इसके अंदर जो हमारे साउथ एशियन जो कंट्रीज़ हैं, उन्होंने पार्टिसिपेट किया है। और जो हमारे पड़ोसी देश हैं, जैसे कि बांग्लादेश है और यहाँ श्रीलंका है, थाईलैंड, कंबोडिया है, तो इन सारे देशों ने इसमें पार्टिसिपेट किया। इस सम्मेलन का जो थीम था वो था आवाज़ की एकता उद्देश्य के लिए एकता, आवाज़ की एकता और उद्देश्य के लिए एकता, ये इसका थीम था। और इस थीम में जो लीडर्स हैं उन्हें सत्र के समापन पर प्रधानमंत्री ने अपने उद्घाटन उद्घाटन भाषण में निम्नलिखित घोषणाएँ भी की हैं। पहली घोषणा है global south centre of excellence, ये मैंने आपको बताया था कि जो जो साउथ साउथ एशियन जो कंट्रीज़ हैं उनमें रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए और जो जो भी प्रॉब्लम्स है उसके विकास को लेकर के जो समाधान है उन पर शोध करने के उद्देश्य से इस ग्लोबल सेंटर ऑफ एक्सीलेंस को, global south south centre of excellence को स्टैब्लिश किया जाएगा। कहाँ स्टैब्लिश किया जाएगा ये भी नहीं है, लेकिन हाँ ऐसा कहा गया है कि इस प्रकार का एक एक्सीलेंस सेंटर जो है वो बनाया जाएगा। फिर देखिए आरोग्य मैत्री भी हमने पढ़ा था कि इस नई परियोजना के तहत भारत प्राकृतिक आपदाओं या जो मानवीय संकट है उनसे प्रभावित किसी भी विकासशील देश को आवश्यक जो वैक्सीन है, चिकित्सा है, मेडिकल जो एड है वो प्रोवाइड करेगा। तो चिकित्सा आपूर्ति के लिए आरोग्य मैत्री है और जो रिसर्च है उसके लिए global south centre of excellence बनाया गया है। अब चलेंगे नेक्स्ट आर्टिकल पर। तो देखिए छः दशक में चाइना की जो पॉपुलेशन है उसमें पहली बार गिरावट देखने को मिली है। तो हालाँकि ये बात यह है कि इसमें अब जो है इंडिया जो है चाइना से आगे बढ़ गया है पॉपुलेशन के अंदर। और अब इसमें कहा है कि 2022 के अंत तक जो है 2021 की तुलना में साढ़े आठ लाख जो लोग हैं उनकी कमी जो है जनसंख्या में देखी गई है। अब देखते हैं नेक्स्ट आर्टिकल इसमें, क्योंकि ज़्यादा क्वेश्चन इसमें आएगा नहीं तो इसलिए इसको छोड़ देते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट चलते हैं, अब्दुल रहमान मक्की वैश्विक आतंकी जो है घोषित किया गया है। तो संयुक्त राष्ट्र ने पाकिस्तान स्थित आतंकवादी संगठन लश्कर तैयबा का जो उप प्रमुख है अब्दुल रहमान मक्की, इसको वैश्विक आतंकवादी घोषित कर दिया है। और यूएनएससी यानी कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने इसको यानी कि अब्दुल रहमान मक्की को अपनी जो आईएसआईएल दाइशा और अलकायदा प्रतिबंध समिति के तहत एक वैश्विक आतंकवादी के रूप में 16 जनवरी 2023 को सूचीबद्ध किया था। तो ये इसके बारे में है। फिर चलेंगे, चाइना ने जो है लॉन्च की एशिया की पहली हाइड्रोजन ट्रेन। अच्छा, इसमें एक चीज़ और है कि यूनाइटेड नेशंस का एक रेजोल्यूशन है, उसका नाम है रेजोल्यूशन या प्रस्ताव वन टू सिक्स सेवन। इसके तहत जो है किसी संगठन को आतंकवादी संगठन या इंस्टीट्यूशन को आतंकवादी इंस्टीट्यूशन घोषित किया जाता है। तो ये रेजोल्यूशन आप थोड़ा ध्यान रखिएगा। उसके अलावा ये जो संगठन है लश्कर तैयबा और इसका जो हेड है, इसको पहले ही भारत और अमेरिका जैसे जो देश हैं ये अपने डोमेस्टिक जो हमारे लॉज हैं, जो हमारे कंट्री के लॉज हैं, उसके तहत पहले ही बैन कर चुका है, प्रतिबंधित कर चुका है या आतंकवादी जो संगठन है वो घोषित कर चुका है।
अब देखिए, चाइना ने जो पहली हाइड्रोजन ट्रेन लॉन्च की है तो चीन की सी आर आर सी जो है कॉरपोरेशन लिमिटेड कंपनी है, उसने देश की पहली हाइड्रोजन ट्रेन लॉन्च की है। तो ये एशिया की पहली हाइड्रोजन ट्रेन है, ये ध्यान रखिएगा, एशिया की, वर्ल्ड की नहीं, एशिया की। यह एशिया की पहली और विश्व की दूसरी हाइड्रोजन ट्रेन है। इससे पहले जर्मनी ने चौदह हाइड्रोजन ट्रेनों का बेड़ा जो है वो 2022 में लॉन्च किया था। तो ये हमको ध्यान रखना है। अब देखिए, हाइड्रोजन ट्रेन जो है उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा है 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलेगी और एक बार गैस भराने पर ये 600 किलोमीटर तक जो है वो चल सकती है। तो ये इंपॉर्टेंट बात है। और उल्लेखनीय है कि भारत में भी हाइड्रोजन ट्रेन पर तेज़ी से काम हो रहा है। भारत की पहली हाइड्रोजन ट्रेन 2023 के अंत तक बनकर तैयार हो जाने की संभावना है। अब चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल है ग्लोबल फायर पावर सूचकांक 2023। इसको मैंने फर्स्ट वाले वीडियो में अच्छे तरीके से बताया था कि इसके अंदर जो सैन्य ताकत है, यानी कि जो आर्मी है, आर्म्ड फोर्सेज है, उसकी क्षमता किस देश की कितनी है, कौन कितना ज़्यादा ताकतवर है इस आर्मी के उस पर अगर देखें, उस परिप्रेक्ष्य में देखें तो उसको ये मेजर करता है, ये इंडेक्स उसको मेजर करता है। इसको जो जारी करता है वो है आपका डिफेंस स्टैटिस्टिक्स वेबसाइट। ये एक जो वेबसाइट है उस पर इसको दिखाया जाता है और ये थिंक टैंक है एक तरीके से, जो कि अपना डेटा प्रस्तुत करता है और इसमें भारत जो है उसको फोर्थ पोजीशन मिली है। तो 145 जो कंट्रीज़ है उसमें भारत की पोजीशन फोर्थ है और टॉप फोर अगर आप देखें तो अमेरिका, रशिया, चाइना और इंडिया और ब्रिटेन। तो ये जो है आर्म्ड फोर्सेस के अंदर इस पायदान पर है। इसके ऊपर ईपीएफओ के अंदर एक बार क्वेश्चन भी आया हुआ है, उसमें इंडिया की रैंकिंग पूछी गई थी, तो इसलिए हमको इसको थोड़ा पता रखना है। फिर देखिए अब जो है क्रोनोलॉजी के अंदर कुछ चेंजेस हुए हैं। अब इसके अंदर वन लाइनर जो फैक्ट्स होते हैं वो यहाँ पर और एक्स्ट्रा दिए जा रहे हैं। तो देखते हैं कौन कौन से फैक्ट्स इंपॉर्टेंट हैं, उनको हम जो है यहाँ पर पढ़ लेंगे। अब देखिए फर्स्ट जो फैक्ट है वो ये है कि आईएमएफ जो है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जो है, उसने कहा है कि एक ऐसा देश है जिसका जो ऋण है उसका पुनर्गठन यानी कि रीस्ट्रक्चर उस ऋण को किया जाएगा ताकि, और भारत ने कहा है कि भारत ने खुद ने अपील की है कि भाई इस देश का जो ये ऋण है उसको रीस्ट्रक्चर किया जाए ताकि ये इसको दोबारा से इसकी इकोनॉमी जो है वो वापस फ्लो में आ सके। तो वो कौन सा देश है आप सभी को पता है, श्रीलंका के अंदर फाइनेंशियल क्राइसिस चल रहे हैं, तो श्रीलंका के लिए जो है ये किया गया है और आईएमएफ ने भारत का जो इस बात बारे में समर्थन किया है। सेकंड देखिए, न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री हैं जेसिका अर्डन, उन्होंने अभी त्यागपत्र दिया है और उनके उनके जगह पर अभी दूसरे प्राइम मिनिस्टर वहाँ पर बने हैं जिनका नाम है क्रिस हिपकिंस। तो नाम याद रखिएगा, हो सकता है आपसे पूछ ले, क्योंकि आर एस प्रीलिम्स में भी एक बार क्वेश्चन आया था राष्ट्रपति को लेकर के, तो वो चर्चा में थे उस समय। तो आप पर्सन इन न्यूज़ यानी कि जो नेम्स है उनके ऊपर भी आपको क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। फिर देखिए कि जो अमेरिका के राष्ट्रपति है उन्होंने उत्तर कोरिया के अंदर, नॉर्थ कोरिया के अंदर जो मानवाधिकार है उनका जो उल्लंघन हो रहा है या मानवाधिकारों से संबंधित जो भी मुद्दे हैं उसके लिए उन्होंने एक विशेष दूत जो है वो नियुक्त किया है। उस दूत का नाम क्या है? तो उसका नाम है जूली टर्नर।
फिर देखिए माली के बाद में किस पश्चिमी अफ्रीकी देश की सैनिक सरकार ने फ्रांसीसी सैनिकों को एक महीने के भीतर देश छोड़ने का आदेश दिया है? तो अफ्रीका के अंदर जो फ्रांसीसी सैनिक हैं जैसे कि अफ़गानिस्तान में अमेरिकी सैनिक थे और उनको फिर बाद में जो है हटाया गया वहाँ से, उसी प्रकार माली के अंदर फ्रांसीसी देश के सैनिक थे। और अभी ऐसा कौन सा दूसरा देश है जिन्होंने भी दोबारा रिक्वेस्ट की है कि फ्रांस को जो है वहाँ से निकाला जाए फ्रांसीसी सैनिकों को, वो है बुर्किना फासो। फिर देखिए सोने के अवैध खनन और कुपोषण जनित परिस्थितियों से जो बीमारियाँ फैली है उसके कारण एक देश है जिसने अपने यहाँ पर चिकित्सा आपात मेडिकल इमरजेंसी की घोषणा की है। तो वो कौन सा देश है मेडिकल इमरजेंसी लगाने वाला? वो है आपका ब्राज़ील। फिर देखिए एक जगह है मोगादिशु, ये किस देश की राजधानी है जहाँ पर अलकायदा से जुड़े जो गुट हैं अल शबाब, उसके द्वारा एक बम विस्फोट किया गया था। तो वो सोमालिया है, सोमालिया की राजधानी है मोगादिशु। फिर देखिए नेक्स्ट है जो नेपाल है वहाँ पर किस संस्थान द्वारा नेपाल में प्राकृतिक और सांस्कृतिक धरोहर के संरक्षण के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया है? तो संस्था का नाम है Indian National Trust for Art and Culture Heritage, INTACH. नाम क्या है? इंटेक नाम है और ये इंडिया की संस्था है। कहाँ पर इन्होंने ये प्राकृतिक धरोहर संरक्षण सम्मेलन आयोजित किया है? नेपाल में किया है। फिर देखिए यूनेस्को ने वर्ष 2000 सॉरी 24 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस किसको समर्पित किया है? तो पहले तो ये पता हो कि 24 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस आता है। अब किसको समर्पित किया है यूनेस्को ने? तो अफगानिस्तान में जो बालिकाएँ और महिलाएँ हैं उनको ये दिवस समर्पित किया गया है। फिर देखिए नेक्स्ट जो है ये वाला इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको आप काट दीजिए। भारत ने मालदीव को समुद्र, ये भी मैंने आपको बता दिया था, चार करोड़ तो आपको मालदीव को दिए हैं स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, और बाकी की जो सामुदायिक परियोजनाएँ पब्लिक वेलफेयर स्कीम्स है उसके लिए दस करोड़ रुपए जो है वो दिए गए हैं। फिर देखिए नेक्स्ट ये भी हम पढ़ चुके हैं। किस देश ने दुनिया के पहले फोटोनिक आधारित दोष संयुक्त सहिष्णु क्वांटम कंप्यूटर के निर्माण और व्यवसायीकरण के लिए एक नई संघीय निवेश की घोषणा की है? तो वो कनाडा देश है जिसने कि इसकी घोषणा की है। नेक्स्ट देखिए कौन से दो दक्षिण अमेरिकी देश हैं एक साझा मुद्रा प्रचलन की योजना बना रहे हैं, यानी कि दो साउथ अमेरिकन कंट्रीज है, उन्होंने कहा है कि अपन दो, दोनों की जो मुद्रा है करेंसी है वो सेम होनी चाहिए, तो वो है आपका A B, Argentina and Brazil. फिर देखिए मक्का में जो ग्रैंड मस्जिद है, सॉरी ग्रैंड मस्जिद रोड है, उस पर दुनिया की सबसे लंबी कैलीग्राफिक म्यूराल यानी कि भित्ति पेंटिंग जो है किसके द्वारा बनाई गई? तो ये अमल फेलम्बन है, उनके द्वारा बनाई गई है। फिर है नेपाल, भारत और चाइना का जो ट्राइजंक्शन है उस पर चाइना के द्वारा गंगा की किस सहायक नदी पर विशाल बाँध बनाया जा रहा है? तो वो जो सहायक नदी है उसका नाम है माब्जा जांगबे जांगबो नदी, माब्जा जांगबो नदी। तो ये ध्यान रखिएगा, ये गंगा की सहायक नदी है जो इस ट्राइजंक्शन पर बहती है।
फिर देखिए, भारत और ब्रिटेन द्वारा कौन सी स्कीम जो है 28 फरवरी को लॉन्च की गई है, लॉन्च की जाएगी, जिसके तहत 18 से 30 वर्ष की उम्र के 3000 से ज़्यादा जो डिग्री धारक होंगे, उनको जो भारतीय नागरिक होंगे, लेकिन ब्रिटेन में उनको दो साल तक रह करके काम करने की जो है वो परमिशन दी जाएगी। तो ये जो स्कीम है उसका नाम है UK India young professionals scheme. Next देखिए, भारत ने कैरेबियाई देश को पेंटावेलेंट टीकों की 12,500 खुराक दान करने की घोषणा की है। और ये पेंटावेलेंट जो खुराक है इसमें देखिए कौन कौन सी दवाइयाँ दी जाती है। पेंटावेलेंट मतलब पाँच, तो पाँच खुराकें डिप्टीरिया, पर्ट्यूसिस, टिटनस, हेपेटाइटिस बी और हिब से सुरक्षा जो है ये प्रदान करेगा और ये जो है ये पेंटावेलेंट वैक्सीन क्यूबा को दी जाएगी। फिर देखिए, पासपोर्ट मुक्त शेंगन क्षेत्र में शामिल यूरो को अपनी मुद्रा के रूप में अपनाकर कौन से देश यूरोजोन का बीसवां सदस्य देश बन गया है? तो यूरोजोन जो है उसके अंदर क्रोएशिया जो है वो भी इसका सदस्य देश बन गया। तो ये बीसवां सदस्य देश है यूरोजोन का। फिर देखिए, अमेरिका ने मधुमक्खियों को किस रोग से बचाने के लिए बनाए गए विश्व के पहले टीके के उपयोग को मंजूरी दी है? तो अमेरिकन फाउल ब्रूड जो है इस इस टीके को मंजूरी दी है और ये मधुमक्खियों को बचाने के लिए है। फिर देखिए, भारत और फ्रांस के बीच में सामरिक या सामरिक वार्ता या स्ट्रेटेजिक जो बातचीत है उसके लिए दिल्ली के अंदर एक कार्यक्रम आयोजित किया गया है और ये छत्तीसवां भारत फ्रांस सामरिक वार्ता जो है सेशन था। फिर देखिए, भारतीय उच्च आयोग ने श्रीलंका के किस विश्वविद्यालय में हिंदी पीठ स्थापित करने के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये जो है ये श्रीलंका के सबरा सबरागमुवा विश्वविद्यालय जो है वहाँ पर इसको लॉन्च किया जाएगा। ऑस्ट्रेलिया की जो सरकार है उसने कहा है कि एक भारतीय भाषा है जिसको कि हम सिलेबस के अंदर अपने पाठ्यक्रम में शामिल करेंगे, वो भारतीय भाषा है पंजाबी। आप जानते हैं कनाडा ऑस्ट्रेलिया में बहुत ज़्यादा पंजाबी रहते हैं भारत से, तो इसीलिए उन्होंने अपने सिलेबस में इस भाषा को इंक्लूड करना मंजूरी दी है उसको। फिर देखिए, भारत और पाकिस्तान के बीच परमाणु प्रतिष्ठान और फैसिलिटीज़ के खिलाफ हमले की निषेध संधि कब लागू की गई, जिसके तहत दोनों देशों ने अपने परमाणु प्रतिष्ठानों और कैदियों की सूची का आदान प्रदान एक जनवरी 2023 को किया है। यानी कि हमारे जो एटॉमिक रिएक्टर्स बम जो वो हैं, जो परमाणु हमारे प्रतिष्ठान जो हैं और उसके अलावा जो हमारे कैदी हैं उनकी जो सूची होती है, जो लिस्ट होती है, उसका हमें आदान प्रदान करना होता है। और ये एक संधि की गई थी तेईस सत्ताईस जनवरी नाइनटीन नाइन्टी वन को। ठीक है, तो ये होता है हमारा आज का अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य। इसमें कुछ एक चीज़ें हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बाकी तो नॉर्मल आप एक रीडिंग लीजिएगा इसमें। और अब चलेंगे नेक्स्ट जो है हमारा राष्ट्रीय परिदृश्य, जिसको कि हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर करेंगे। और इससे पहले मैं सोचती हूँ कि आपको प्रादेशिक परिदृश्य करवा दिया जाए ताकि आपका एग्जाम्स जो है उसमें आपका हेल्प हो जाए थोड़ी। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। थर्ड वीडियो में हम प्रादेशिक परिदृश्य को पहले कंप्लीट करेंगे। So thank you very much for listening.